Top four best smartphones under eight thousand rupees. तो दोस्तों, अगर आप भी आठ हज़ार या नौ हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज में एक बढ़िया सा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हो तो ये एकदम परफेक्ट बजट है किसी भी एंट्री लेवल के स्मार्टफोन को बाय करने का। बट अगर अभी से कुछ टाइम पहले की बात करी जाए तो इतने कुछ ज़्यादा खास स्मार्टफोन्स आपको इस बजट प्राइस रेंज में देखने को नहीं मिलते थे। बट अभी के टाइम पे एक समय बदल चुका है, टेक्नोलॉजी और इम्प्रूव हो चुकी है और अभी के टाइम पे आपको काफ़ी अच्छे अच्छे स्मार्टफोन्स इस बजट प्राइस रेंज में भी देखने को मिल जाते हैं, जिनमें आपको अच्छा खासा कैमरा देखने को मिल जाएगा, नॉर्मल ईजी टास्क परफॉर्म करने के लिए आपको अच्छा खासा प्रोसेसर भी देखने को मिल जाएगा, डिस्प्ले क्वालिटी भी बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगी। सो अगर आपका भी बजट इतना ही है और आप इसी बजट में एक बढ़िया सा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हो और कंफ्यूज हो कि अभी के टाइम पे आपको कौन से स्मार्टफोन की तरफ जाना चाहिए, because कुछ स्मार्टफोन्स इस बजट प्राइस में ऐसे भी हैं जिनको लेना बहुत ही बेकार डिसीजन होता है। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है रियलमी की तरफ से आने वाला Realme C fifty five smartphone, जो कि आपको आठ से नौ हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइस में ईजिली देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन को हमने कंसीडर भी इसीलिए करा है क्योंकि पहले smartphone eleven twelve thousand rupees की प्राइस रेंज में लॉन्च हुआ था, बट अभी के टाइम पे आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा प्राइस ड्रॉप के कारण यह स्मार्टफोन नाइन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस रेंज में देखने को मिल रहा है। सो जिनका भी बजट एट थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर चला जाता है वो लोग इस स्मार्टफोन को प्रीफर कर सकते हैं, because आपको यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं और रियलमी की तरफ से है तो ब्रांडिंग भी आपको यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाती है। सो अगर डिटेल से बात कर लें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक हीलियो जी एटी एट का एक टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड फोर जी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको फोर जी बी रैम support के साथ थ्री जी बी की वर्चुअल रैम सपोर्ट भी देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ आपको सिक्सटी फोर जी बी की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बड़ी बैटरी के साथ थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचेस की एक काफ़ी बढ़िया I P S L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety two P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको नाइन्टी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पे काफ़ी बढ़िया ही देखने को मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको sixty four plus two mega pixel का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोज़ को थर्टी एफ पी एस पर ईजिली फुल एच डी में रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। इसके अलावा आपको एट मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस इस बजट प्राइसिंग में काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। बट अगर आपका बजट इतना नहीं है और भी कम है आपका बजट, तो आपके लिए हमने एक और स्मार्टफोन रखा है जो कि है मोटोरोला की तरफ से आने वाला Moto G fourteen four G smartphone, जो कि आपको पचासी सौ या फिर चौरासी सौ के बजट प्राइस में ईजिली देखने को मिल जाएगा।
सो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको स्पेसिफिकेशंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं और ये एक क्लीन यूआई पर बेस्ड एक एंड्रॉयड है, जहाँ पर आपको कोई भी ब्लोटवेयर या फिर एड्स वाला सिस्टम नहीं देखने को मिलता। सो आप इस स्मार्टफोन की तरफ जाएंगे। अगर बात करें डिटेल से इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Unisoc Tiger T six hundred sixteen का एक टू गीगाहर्ट्ज़ पे clocked octa core four G processor मिल जाता है। यहाँ पर भी आपको फोर जी बी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight G B की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बैटरी के साथ ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर वहीं पे बात कर लें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.5 इंचेस की एक I P L L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि एक full H D plus screen है। एंड यहाँ पर आपको सिक्स हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस भी मिल जाती है। पांडा ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ सिक्सटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। सो डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस मैं यहाँ पर बढ़िया ही कहूँगा, because budget range के अकॉर्डिंग डिस्प्ले आपको काफ़ी डिसेंट देखने को मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पे अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस बजट प्राइस रेंज में भी फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोज़ को थर्टी एफ पी एस पर इजिली फुल एच डी में रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। एंड यहाँ पर आपको एट मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ भी सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। इसके बाद अगर आपका बजट और भी कम है, एट थाउजेंड रुपीज़ तक ही है आपका बजट है, आप उससे ज़्यादा एक भी नहीं बढ़ा सकते, तो आपके लिए हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला Poco M five four G smartphone. So आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं और पोको अपने परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्पेसिफिकेशंस के लिए जाना जाता है। बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे प्रोसेसर आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाते हैं। सो अगर आपको थोड़ी बहुत गेमिंग या फिर थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्पेसिफिकेशंस अच्छी चाहिए तो आप पोको वाले स्मार्टफोन को प्रीफर करिएगा। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए MediaTek Helio G ninety nine का एक two point two gigahertz पे clocked octa core four G processor मिल जाता है, जहाँ पर आपको फोर जी बी की रैम सपोर्ट के साथ सिक्सटी फोर जी बी की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा आपको फाइव थाउजेंड एम एच की एक बड़ी बैटरी भी देखने को मिलेगी, जो कि एटीन वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगी। इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव एट इंचेस की एक काफ़ी बढ़िया I P L L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred one P P I pixel density पे वर्क करते हैं। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन के साथ नाइन्टी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस पे आपको यहाँ पर भी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो वो भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, because आपको यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर तो मिल ही जाता है। उसके अलावा आपको दो दो मेगापिक्सल के दो अलग अलग सेंसर देखने को मिलते हैं। मतलब आपको यहाँ पे इस बजट प्राइस में एक ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है।
और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एट्टी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। इसके अलावा आपको एट मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ भी सेंसर देखने को मिल जाता है। सो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको बजट एट थाउजेंड रुपीज़ है और आप एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो। इसके बाद अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन की तरफ। और ये स्मार्टफोन कंसीडर करने का हमारा मेन कारण है कि जिनका भी बजट सेवन थाउजेंड रुपीज़ तक ही है वो भी एक बढ़िया सा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो वो लोग ले सकते हैं रेडमी की तरफ से आने वाला रेडमी ट्वेल्व सी स्मार्टफोन, जो कि आपको six thousand nine hundred ninety nine rupees की प्राइस रेंज में देखने को मिल जाएगा। और ये भी इस बजट प्राइस रेंज का एक काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है, जहाँ पर स्पेसिफिकेशंस के साथ ज़्यादा कुछ कॉम्प्रोमाइज़ देखने को नहीं मिलता है। सो आप इस स्मार्टफोन की तरफ जाएंगे अगर आपको बजट सेवन थाउजेंड रुपीज़ है। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव का एक टू गीगाहर्ट्ज़ पर clocked octa core four G processor मिल जाता है, जहाँ पर आपको फोर जी बी रैम सपोर्ट के साथ सिक्सटी फोर जी बी की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी भी देखने को मिल जाती है। और वहीं पे अगर बात करें डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर six point seven one inches की एक P L S L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि seven twenty into sixteen hundred fifty pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो two hundred sixty nine P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर भी आपको सिक्सटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं आप फोटोग्राफी के तौर पर अगर बात करी जाए तो 50 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ एक आपको डेप्थ सेंसर भी देखने को मिल जाता है, मतलब आपको यहाँ पर भी डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलेगा। और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में ईजिली रिकॉर्ड भी कर पाएंगे। इसके अलावा भी आपको 5 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। सो ये रहे टॉप फोर स्मार्टफोन्स जो कि आपको एट थाउजेंड के तकरीबन देखने को मिल जाते हैं। सो आप इनमें से किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं, जो भी स्मार्टफोन आपकी रिक्वायरमेंट्स या फिर जितना भी आपका बजट हो।